हलो एब्रियोंन वेल्कम बैक टू माई चैनल एचिम पद की आवेदन के लिए सब को मिले अबसर दस बर्स अनुभब करने की पातरता की करी निंदा जीले के मादमिक सिक्षकों की बैठक गुरुबार को राज मैदान में हुई अध्यक्स्ता जुनेद आलमने की बैठक में बिभीन मुद्दो पर विस्तार से चर्चा की गई तथा प्रधाना अध्यापक नियुक्ती में BPSC द्वारा मादमिक सिक्षकों के लिए 10 बर्स अनुभब रखने की पातरता की करी निंदा की गई अनुमंडल सचिप सदर मुहन चौधरी ने कहा कि डाइट नियुक्ती में 3 बर्स कानभब रखा गया था पर प्रधाना अध्यापक नियुक्ती में 10 बर्स कानभब रखना मादमिक सिक्षकों के साथ घोर अन्याए है दस बर्स की बादिता की बज़ा से अधिकतर मादमिक सिक्षक बिग्यापन के अलोग में आबेदन करने से बंचित हो रहे है इस मुद्या पर चर्चा करते हुए कहा गया है कि सिक्षकों ने अपनी मांग सरकार के समक्ष रखी है आनुभब की बादिता समाप की जाए और यदि आनुभब अनिवार रहेगा तो उसे तीन वर्स रखा जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यापन से आबेदन करके प्रधाना द्यापा के पत तक पहुंचने की प्रकिरिया में भाल ले शके केबल परिक्षा में बैठने से बंचित करना या कहीं से उचित नहीं है बैठक में मौजू सिक्षकों ने कहा कि सम्विधान भी अबसर कि शमानता की बात करता है ताहम सभी शिक्षक सरकार से इस मुद्दे पर अनुरोध करते हैं कि BPSC के संग्यान में लाकर अनुभब की इस बाधिता को कम करने का प्रयास किया जाए सभी शिक्षकों को इस पिग्यापन में आवेदन करने का अफसर प्रदान किया जाए बैठक में इस निर्ने से शिक्षकों ने बिहार मादमिक शिक्षक संग के अधिकारियों को भी अबगत कराया तो यह लोग मांग कर रहे है कि 10 वर्स जो अनुभब की बादिता है उसको खतम किया जाए और अगर अनुभब की बादिता रखना भी है तो इसको तीन वर्स से ज्यादा नहीं रखा जाए तो इशी को लेकर ये लोग अपनी मांग को रखेंगे फिलाल इस वीडियो में इतना ही मैं मिलूंगी फिर आप लोगों से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए